गुद्मारिंग आला प्यूंग आज जो वीडियो में आपके सामें लेकर आए हैं वह है वेस्टिज फ्लैक सॉयल फ्लैक सॉयल के अंदर अलफा मिनालिक एसिड भरपूर मातरा में होता है जो कि आपके हिर्दी के स्वास्तियों को बढ़ाता है आपके स्वास्ति को अच्छा रखता है अलफा मिनालिक एसिड दूसरा इसके अंदर ओमेगा 3 और ओमेगा 6 भरपूर मातरा में होता है ओमेगा 3 और ओमेगा 6 आपके हिर्दी के अंदर जो फेड जमा हुआ है उसको जलाने के साथ आपकी स्किन आपकी तउचा को अच्छा रखता है आपकी सुन्दर्दा बढ़ाता है, आपके बालों को अच्छा रखता है, जढ़ने से बचाता है, आपकी स्किन पर जो रिंकल्स पढ़ते हैं उनको कम करता है एजिंग प्रोसीज को कम करता है, इसकिन प्राबलम में आपको सभी को फ्लक्स ओईल देना होता है ओमेगा 3 और ओमेगा 6 के साथ इसमें भरपूर मातरा में वाइटमिन E है, आपकी स्किन, आपके बाल, आपके नेल, आपके एजिंग प्रोसीज को कम करने के लिए बहुत अच्छा है इसके अलावा इसके अंदर आपको मिलता है मैगनिशियम और पोटेशियम काफी सारी लोग आपसे सवाल करते होंगे कि फ्लैक्सीड ओsystem delightful यूपी को कम करता है नरिल का तेल बीपी को कम क्यों करता फ्लैक्सीड ओ सिर्फ जी काम क्यों क्यों करता है कियों कि तेल होने के सासाथ इसमें मैंगनिशियंग और प्रोटेशियंग भरपूर मात्रा में है इसलिए यह आपके बीप्री को कण्डॉल करता है और इसमें हैं वाइटमिन बी, कौपर, फाइबर, प्रोटीन और जिंक यह सारे पोशन आपको फ्लेक्स सीड ओईल से ही मिल हमारे नाखुन बाल और हमारी इसकिन को अच्छा रखने में हमारी मदद करता है आपके शहीर में कहीं पर भी फैट होगा उसे जलाएगा इसका मतलब वजन कम करने के लिए भी ये बहुत अच्छा है वाट लॉस करने में भी हमें फ्लाक्सी डॉयल का यूज करना है दो फ्ल ज्यादा फायदा करता है 15-15-20-20 कैजी लोगों ने वैट लॉस किया है बहुत अच्छे रिजर्ट्स आते हैं आप इन सभी कॉम्बिनेशन को ट्राइ कर सकते हो दूसरा कॉम्बिनेशन क्या है दो लंच के बाद फ्लैक्सॉयल और दो डिनर के बाद फ्लाक्सॉयल ये दो किसी भी लेडी से बात कर लिजे जयादर लेडी को थाइराइड है किसी को प्रेग्नेंसी के बाद हो गया किसी को मेरिज के बाद हो गया किसी को कभी हो गया किसी को कभी हो गया फ्लैक्सीड ओईल हार्मोन्स इंबैलेंस को रेगुलेट करता है नियंतरित करता है सही रखत है उस समय आपके जो हार्मोन्स होते हैं जो पैन होता है उन चीज़ों में आपकी मदद करता है अगर किसी को सिस्ट की प्रॉब्लम है अगर किसी को बहुत पैन होता है जैसे डाइजेस्टिव ट्रेक ज्वाइन के अंदर इंफुलिनेशन सूजन तो आपको क्या देना है फ् ग्लुकोजमाइन और केल्शियम के साथ आपको देना है फ्लैक्सीड ऑईल ग्लुकोजमाइन जब अपना काम शुरू करता है यानि के कार्ड लेज को रिपैर करता है तो उसमें और ज्यदा पैन होना शुरू हो जाता है तो उस पैन को कम करने का काम फ्लैक्सीड ऑईल करे यह एक अलग combination है इसका हमें काफी पाइदा मिलता है आप भी ट्राइए कर सकते हो तो यह थी वैस्टी फ्लैक्स कोईल की चोटी सी जैनकारी आपको कैसी लगी कमेंड बॉक्स में हमें जरूर बताएं वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक जरूर कीजिए इस चोटी सी ज